Hello Dosto, Electrical beast में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये 14 प्लस चौदह Ceiling Fan का स्टेटर है, जिसमें ये अंदर वाला वाइंडिंग जो दिख रहा है वो Starting Winding है और ये बाहर वाला जो दिख रहा है ये रनिंग वाइंडिंग का Coil है। तो दोस्तों यहाँ पर Starting Winding का तीन Coil जल चुका है, लेकिन रनिंग वाइंडिंग का टोटल Coil बिल्कुल ठीक है। इस साइड से भी आप देख सकते हैं कि इस लीड के नीचे वाला Starting Coil तीनों जल चुका है। यहाँ से Coil नहीं दिख रहा है, लेकिन इस साइड से Coil दिख रहा है जला हुआ तीनों। रनिंग वाइंडिंग बिल्कुल ठीक है, इधर से भी ठीक दिख रहा है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे कि हमारे Ceiling Fan का ये Starting Winding का तीन Coil क्यों जल जाता है, क्या कारण है, किस फॉल्ट की वजह से, किस कमी की वजह से ये जलता है और हम इसे repair कैसे करेंगे। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा वॉच कीजिए और चैनल में अगर आप नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस फैन में इन तीनों Coil का जलने का कारण, इस लीड के जलने के कारण लीड के नीचे वाला ये तीनों Coil जल चुका है। लीड क्यों जला है? लीड जलने का भी कारण होता है दोस्तों, Ceiling Fan हीट हो जाता है तो हीटिंग की वजह से जो ये तीन वायर निकले हुए रहते हैं ये थोड़ा कमज़ोर रहते हैं किसी किसी में, या फिर क्वालिटी अच्छा नहीं रहता है, तो तीनों वायर आपस में चिपक के ये लीड फॉल कर जाते हैं। पर ये तीनों लीड है जो यहाँ पे जला हुआ है, देख सकते हैं आप स्लिप को हटाने के बाद से ये समझ में आ रहा है कि तीनों लीड यहाँ पे जला हुआ है। तो फैन हीटिंग होने के कारण होता है। तो फैन वगैरह को सही समय पर सर्विसिंग न करने की वजह से भी ये फैन हीट होता है और हीट होने के कारण ये लीड जलते हैं। तो कभी भी किसी भी Ceiling Fan का दोस्तों समय समय से सर्विस जरूर करें। गर्मी का मौसम आने से पहले फैन को एक बार सर्विसिंग करा कर ही फैन को चालू करें। और दोस्तों Coil जलने का और भी कारण है, जैसे कि किसी Coil में टर्न कम हो जाना, तो इस वजह से भी Coil जलते हैं। इसलिए वाइंडिंग समय सारे Coil का टर्न एक समान होना चाहिए, एक दो टर्न कम ज़्यादा होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे 10 टर्न और 20 टर्न, इतना का अंतर नहीं आना चाहिए दोस्तों। तो इन सभी कारणों से दोस्तों Coil कुछ न कुछ Coil जलता है और बाकी सब Coil बचा रहता है। और अगर हाई वोल्टेज अगर आते हैं तो सारे Coil जलते हैं एक साथ। तो आइए दोस्तों अब इस तीनों Coil का repair करते हैं। दोस्तों repair करते समय बहुत लोग क्या करते हैं कि ये तीनों Coil को छोड़कर और यहाँ से मतलब जो अच्छा Coil है वहाँ से साइड वाले अच्छे Coil से डम्फर कर देते हैं। तो इस परिस्थिति में दोस्तों फैन बिल्कुल नहीं चलेगा, बहुत जल्दी जल जाएगा। चलेगा लेकिन उसकी स्पीड बहुत स्लो रहेगी और आधे घंटे एक घंटे चलने के बाद से पंखा जल सकता है। तो ये काम कभी नहीं करना चाहिए। अगर आपका एक Coil जला हो तो उसे डम्फर कर सकते हैं, लेकिन एक से ज़्यादा अगर Coil जले हों तो उसे डम्फर नहीं करना चाहिए। बेस्ट यही रहेगा कि उस Coil को निकालिए और दूसरा नया Coil बाइंड कीजिए। तो यहाँ पे हम कुछ ऐसा ही करेंगे दोस्तों, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल होगा। मुश्किल ये होगा दोस्तों कि अगर ये बाहर वाला Coil यानी रनिंग वाइंडिंग का Coil, मान लीजिए तीन Coil रनिंग वाइंडिंग का जल रहा था तो हम उसे निकाल कर तीन Coil को बाइंड कर सकते थे। लेकिन यहाँ पे Starting Winding का Coil जला हुआ है तो Starting Winding का तीनों Coil को तो हम काट कर निकालेंगे ही, लेकिन इस Starting Winding के ऊपर वाले यानी रनिंग वाइंडिंग के Coil को भी निकालना पड़ेगा, क्योंकि जब तक रनिंग वाइंडिंग का Coil निकलेगा नहीं तब तक Starting Winding का Coil बाइंड नहीं हो सकता है, क्योंकि रनिंग वाइंडिंग के Coil के नीचे ही Starting Winding का Coil बाइंड होता है, यानी पहले Starting Winding का Coil बाइंड होता है फिर रनिंग वाइंडिंग का Coil बाइंड होता है। तो इसमें तीन Coil जला हुआ है तो ऊपर के चार Coil हम निकालेंगे दोस्तों, एक दो तीन चार, ये चारों Coil निकालेंगे, उसके बाद ही इस तीन Coil को नया बाइंड किया जाएगा। तो आइए दोस्तों, तीन Coil Starting winding का और चार Coil रनिंग वाइंडिंग को निकालते हैं। लेकिन दोस्तों Coil निकालने से पहले हमें एक सावधानी करनी चाहिए। यहाँ पर जो जले हुए Coil को जो अच्छे Coil से जोड़ रहा है वो लीड हमें मिलनी चाहिए दोस्तों। तो इसलिए Coil निकालने के लिए हमें बहुत सावधान रहना चाहिए। लेकिन Coil निकालने से पहले दोस्तों इस पर हम थोड़ा सा थिनर डालेंगे ताकि Coil हमारा थोड़ा लूज हो जाए। तो ये थिनर है, इस थिनर को हम Coil के ऊपर डालेंगे ताकि Coil लूज हो जाए और अच्छी तरह से कटने के बाद निकले। तो दोस्तों देखिए थिनर कुछ इस प्रकार से डालते हैं। जिस Coil को निकालना है उस Coil के ऊपर हम थिनर डालेंगे। तो थिनर डालने के बाद से लमसम पंद्रह से बीस मिनट तक इसको छोड़ेंगे। सबसे पहले हम बीच वाले Coil को निकालेंगे, जो जला हुआ Coil है इसके बीच वाले को, क्योंकि इस Coil को निकालने में कोई रिस्क नहीं है। तो दोस्तों देखिए कितना आराम से Coil निकल रहे हैं। यहाँ पे इस Starting winding की एक लीड ये है और एक लीड इधर से निकलेगा, लेकिन ये जला हुआ Coil को सबसे पहले हम निकालते हैं। इस जले हुए Coil को मैं काट लिया हूँ, लेकिन इसके साइड वाला Coil बिल्कुल ठीक है। तो Coil निकालते समय इसके साइड वाला Coil यानी अच्छा Coil ख़राब ना हो, इसके लिए हम एक पीवीसी सीट का ये पेपर लेंगे जो सात नंबर पीवीसी सीट है, और इन दोनों Coil के बीच में इसे ऐसे डाल देंगे। पीवीसी सीट मैं इसलिए डाला हूँ इसमें कि इधर से जब Coil खींचा जाएगा तो इस Coil में कोई स्क्रैच न आए। अब इस Coil में से थोड़ा सा Coil पहले निकालेंगे ताकि हमारी लीड आसानी से मिल जाए। तो पहले हाफ Coil में निकाल रहा हूँ इस, इसमें से।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो लीड दिखाई दे रहा है जो पीवीसी सीट के इस साइड है, इस Coil से निकल रहा है, यानी अच्छे Coil से निकल रहा है, यही लीड है। हमें इसी लीड को बचाना है, ये जो लीड दिख रहा है। तो आइए इस लीड को बहुत ही आराम से निकालते हैं जो इस झुंड में फंसा हुआ है। तो देखिए दोस्तों, ये लीड निकल चुका है, ये मेरे हाथ में आ गया है। ये तो हमें Starting Winding का दो लीड दिखाई देने लगा है, ये कि ये लीड और ये कि ये लीड। इसके ऊपर वाले रनिंग वाइंडिंग को Coil को भी निकालते हैं। इसी तरह इसको भी निकालेंगे जैसा कि Starting Winding के Coil को निकाले हुए थे। और इसके लूप को भी बहुत आसानी से पहचानेंगे। इस Coil में भी वैसे ही पीवीसी सीट का प्रयोग करना है, उसके बाद से ऊपर वाले Coil को खींचना है। ये लीड टूट चुका है लग रहा है ऐसा। यहाँ पे इतना सावधानी के साथ निकालने के बावजूद भी लीड अंदर से टूट गया है। तो ये दोस्तों नहीं मिलेगा, इसके लिए हमें दूसरा Coil को काटना ही पड़ेगा। अक्सर ऐसे फॉल्टों में ऐसा होता रहता है दोस्तों, तो इसमें बिल्कुल घबराना नहीं चाहिए। तो आइए इस Coil को भी हम काटते हैं। दोस्तों ये लीड यहाँ पे दिखाई दे रहा था तो मैं इसको अलग कर लिया हूँ। अब इसको आराम से इस Coil को निकाल लेंगे। देखिए ये निकल गया। तो ये लीड इस साइड वाला ये हो गया। तो हमें इस Coil का लीड मिल चुका है। अब आते हैं इस दोनों Coil को भी काट लेते हैं। इस Coil का लीड तो इधर पहले से ही मिला हुआ है। अब इसे टेस्टिंग सीरीज लैम्प से हम चेक करेंगे लीड की कंटिन्यूटी सही है कि नहीं, इस Coil की कंटिन्यूटी सही है कि नहीं। सबसे पहले रनिंग वाइंडिंग को, तो देखिए दोस्तों मेरा बल्ब ग्लो हो रहा है और बॉडी अर्थ भी नहीं है, यानी रनिंग वाइंडिंग बिल्कुल ठीक है। और Starting Winding को मैं चेक कर रहा हूँ, तो देखिए दोस्तों Starting Winding में भी बल्ब ग्लो हो रहा है, हल्की ग्लो हो रहा है, इसका मतलब हमारा वाइंडिंग ठीक है और बॉडी अर्थ नहीं है। टेस्टिंग करने के बाद से ये बचा हुआ Coil बिल्कुल ठीक है, रनिंग और स्टार्टिंग दोनों वाइंडिंगों का। अब हमें यहाँ पे रनिंग वाइंडिंग में एक, दो, तीन, चार, पाँच Coil डालना है और Starting Winding में तीन Coil जो जला हुआ था। तो इसके पहले हमें टर्न और गेज चाहिए दोस्तों। तो सबसे पहले हम इस रनिंग वाइंडिंग के टर्न को गिन लेंगे और इस वायर को गेज कर लेंगे कौन सा नंबर है, और Starting Winding के जले हुए Coil को भी टर्न गिनेंगे और गेज करेंगे इसका। सेम उसी टर्न उसी गेज से इसका रिवाइंड करेंगे दोस्तों। तो मैं इस Coil को बाइंड करके फिर आपसे मिलता हूँ। जला हुआ Coil बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। और बाइंडिंग के बाद की प्रक्रिया जैसे लीड निकालना और पुराने वाले और नए वाले Coil का ज्वाइंट करना। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं लीड भी निकाल चुका हूँ और नए वाले और पुराने वाले का ज्वाइंट यहाँ करके मैं स्लिप लगा दिया हूँ Starting Winding में। और यहाँ पे रनिंग वाइंडिंग में पुराने वाले Coil और नए वाले Coil को यहाँ ज्वाइंट करके और स्लिप लगा दिया हूँ। तो अगर आप फुल वाइंडिंग का वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन दबाकर देख सकते हैं। अब आइए दोस्तों, इस वाइंडिंग को टेस्टिंग सीरीज लैम्प से चेक कर लिया जाए कि ये वाइंडिंग सही है कि नहीं। तो कॉमन के साथ Starting Winding में बल्ब ग्लो हो रहा है हल्की, इसका मतलब ठीक है। और कॉमन के साथ रनिंग वाइंडिंग में ग्लो हो रहा है, थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, ये भी सही है। और बॉडी अर्थ भी नहीं है। तो दोस्तों ये वाइंडिंग बिल्कुल ठीक है। तो अब आइए दोस्तों, मैं इस फ़ैन का Winding Data आपको बता रहा हूँ। ये फ़ैन चौदह प्लस चौदह का है। इसकी स्टेटर की मोटाई चौदह एम एम है। इसमें लगने वाले वायर हैं दोस्तों, इस Starting Winding में छत्तीस नंबर से बाइंड हुआ है, जिसमें कि तीन सौ साठ टर्न है। और रनिंग वाइंडिंग भी छत्तीस नंबर से हुआ है, जिसमें कि चार सौ टर्न है। और ये दोनों कॉपर वाइंडिंग है। तो ये रहा इस फैन की Winding Data, इसको आप नोट कर लें। तो आइए दोस्तों, अब इसको बॉडी के साथ फिट करके इसको चेक करते हैं। ये रहा इसकी बॉडी। इसके बॉडी में पहले ही मैं ग्रीसिंग वगैरह कर चुका हूँ। इसमें ग्रीस बिल्कुल सूख गए थे। एक ये भी कारण हो सकता है अंदर वाली Coil जलने का, यानी Starting Winding जलने का। मैं इसको अच्छी तरह से फ्री करके और इसका कनेक्शन भी कैपेसिटर के साथ कर लिया हूँ, मेन लीड भी जोड़ दिया हूँ। अब आइए इसमें सप्लाई देते हैं। दोस्तों ये फ़ैन बहुत अच्छा से चल रहा है, रन कर रहा है, अच्छा स्पीड भी है इसका। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने स्टार्टिंग में दो तीन Coil जले हुए वाइंडिंग को repair कर सकते हैं बहुत कम खर्च में और बहुत जल्द। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके साइड का बेल आइकन जरूर दबाइए, ऑल ऑप्शन भी ऑन कीजिए ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।